हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I am sure कि आप लोग जो बहुत ही अमेजिंग हो गए। तो चलिए गाइस बढ़ते हैं हमारे यूट्यूब के कोर्स के अंदर एक स्टेप और आगे। और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो कि होती है branding. यूट्यूब पे कोई भी वीडियो पब्लिश करने से पहले इंपॉर्टेंट होता है कि हम उसको प्रॉपर जो है एक प्रोफेशनल लुक दें ताकि जो है वो आगे बढ़ सके। और जो पहला, क्योंकि कहते हैं ना first impression is the last impression, अगर आपका यूट्यूब चैनल पे ये जो branding वाला जो काम है अगर नहीं किया होगा तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं जो है हम पहले ही सब्सक्राइबर्स को जो है सब्सक्राइब करने से मना कर रहे हैं। अब इसके लिए क्या-क्या करना पड़ेगा और कैसे करना है ये सारा डिटेल आज आपको प्रैक्टिकल इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो चलिए मैं मिलता हूं आपसे सीधा कंप्यूटर स्क्रीन पे। मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना channel digital manjit. So guys हम आ गए कंप्यूटर स्क्रीन पे और यू कैन सी यहाँ पे हमारा जो चैनल लास्ट टाइम हमने बनाया था वही यहाँ पे हमारे पास अवेलेबल है। और यहाँ पर जो है मेरे पास में एक, मैंने यहाँ पे लोगो और इसका जो चैनल आर्ट है वो यहाँ पे रेडी कर रखा है, जो कि आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कैसे ये इंपॉर्टेंट है, कितना इंपॉर्टेंट है। चलिए अभी चेक करते हैं। तो यहां पर देख चलते हैं, हमने यूट्यूब चैनल क्रिएट करना सीख लिया था। अगर मैं योर चैनल पे क्लिक करता हूं तो यू कैन सी हमारा अभी जो चैनल है वो कुछ इस तरीका दिखाई दे रहा है। अब इसके ऊपर कोई सब्सक्राइबर नहीं है, यू कैन सी बिल्कुल फ्रेश आपके साथ में मैंने यहाँ पे जो है एक पूरा चैनल क्रिएट करा है, राइट। और इस पे पूरा ये लोगो प्लस इसका जो चैनल आर्ट है अपडेट करने के लिए, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, उसके लिए हमें क्या करना है, कस्टम, कस्टमाइज्ड चैनल पे क्लिक करना है। जैसे ही हम कस्टमाइज पे क्लिक करते हैं तो हम वापस से उसी लोकेशन पे आ जाते हैं which is your back panel. अभी बैक पैनल के ऊपर में यू कैन सी आप डायरेक्टली यहां से नहीं आना चाहते हैं तो आप इसके डायरेक्टली स्टूडियो पे आ जाएं और वहां से आके आप सीधा कस्टमाइजेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो वापस यहीं पर आ जाएंगे। अब यहां पर यू कैन सी हमारे पास में पहला तो लेआउट्स है, लेआउट्स को हम बाद में डिस्कस करेंगे क्या होता है, कैसे क्या करना है। दूसरा होता है आपका branding. Branding आज हम सीख रहे हैं, तो branding के अंदर सबसे पहला इंपॉर्टेंट होता है टू अपलोड योर लोगो। तो चलिए यहाँ पे लोगो को अपलोड करते हैं, अपलोड पे क्लिक करते हैं और डेस्कटॉप पे मेरे पास में वो फोल्डर बना पड़ा है, तो जिसके अंदर से जो है मैं ये लोगो ले लेता हूं। तो यू कैन सी ये मैंने लोगो लिया हुआ है। और लोगो हमेशा ध्यान रखें, जो भी आप लोगो डिजाइन करवाएं किसी से या खुद करें, और लोगो को डिजाइन करने के लिए आप फ्री टूल्स वगैरह जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारी वेबसाइट्स हैं ऑनलाइन अवेलेबल, गूगल पे जा, जाके आपको सर्च करना है फ्री ग्राफिक डिजाइनिंग वेबसाइट्स ऑनलाइन, तो आपको बहुत सारी वेबसाइट्स मिल जाएगी, किसी पे भी जाइए और जाके एक खुद भी क्रिएट कर सकते हैं। बट मेक श्योर करें कि आपका वो जो लोगो आप डिजाइन कर रहे हो वो प्रोफेशनल लुक होना चाहिए। बट हमारे पास में ग्राफिक डिजाइनर है तो हमने उससे ये क्रिएट करवा लिया। अगर आपके पास में ग्राफिक डिजाइनर नहीं है और आप खुद नहीं क्रिएट कर पा रहे हो तो डोंट वरी, आप दिए गए नंबर पे, जो स्क्रीन पे नंबर है उस पे कॉल करके आप हमारी ये सर्विस जो है ग्राफिक डिजाइनिंग की ले सकते हैं। तो चलिए इसको जो है हमने क्या कर देना, अभी यू कैन सी ये बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। अगर कहीं पे मुझे ऊपर नीचे लगता है मैं इसको जो है थोड़ा सा इस तरह से एडजस्ट कर सकता हूं, बट मुझे लग रहा है कि क्योंकि हमने जो साइज है वो बिल्कुल परफेक्ट रखा हुआ है तो हम यहां से डायरेक्टली डन कर देते हैं। तो ये हमारा लोगो अपडेट हो गया। और इसके बाद में हमने यहाँ पे चैनल आर्ट जो कि बैनर इमेज बोलते हैं, तो इसका जो साइज वो आपका ये होना चाहिए, यहाँ पे लिखा हुआ एटलीस्ट सिक्स एमबी और लेस देन होना चाहिए, सिक्स एमबी से ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, ये भी ध्यान रखना है आपको। अपलोड पे क्लिक करते हैं, ये चैनल आर्ट सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे ओपन कर देते हैं। अब यहाँ पर जब हम चैनल आर्ट क्रिएट कर रहे हैं तो ये चीज का ध्यान रखना है कि आपका जो चैनल आर्ट है वो इस हिसाब से डिजाइन होना चाहिए जब आपका कोई भी वेब आपके मोबाइल से देखिए तो उसको ये जो दिख रहा है, ये जो परफेक्ट व्यू, ये देखो, जब मोबाइल से देखेंगे तो ये जो जितना भी हाईलाइटेड है ये ब्लू कलर की लाइन में इतना ही दिखेगा। अगर कोई कंप्यूटर से देखेगा तो उसको ये जो पूरा complete view line blue colour की लाइन है ये पूरा कंप्लीट दिखाई देगा। तो आपका जो चैनल आर्ट है वो इस हिसाब से होना चाहिए कि अगर कोई मोबाइल से भी दिखे तो जो आपका एग्जैक्टली जो चीज हम दिखाना चाह रहे हैं, राइट, वो पूरी कंप्लीट होनी चाहिए उस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर। इसके भी साइजेस होते हैं, आप गूगल पे सर्च करेंगे channel art size for the YouTube तो आपको वो उसका साइज भी मिल जाएगा। उस साइज के अकॉर्डिंग ही आपको अपना चैनल आर्ट क्रिएट करना है। अगेन यहाँ पे आपके पास में एक ग्राफिक डिजाइनर की स्किल होनी चाहिए या फिर आप बहुत सारी फ्री वेबसाइट्स हैं उनसे भी हेल्प ले सकते हैं। अभी के लिए हम ये बना हुआ है, हम सीधा इसको डन पे क्लिक कर देते हैं। The moment you can see हमने डन करा तो ये आपका रेडी हो गया है। अब सबसे नीचे आता है वीडियो वाटरमार्क। वीडियो वाटरमार्क जो है, जब भी आपकी कोई वीडियो प्ले होगी तो यहां पर इस साइड पे यू कैन सी यहां पर आपके पास में जो है इसका सब्सक्राइब करने का ऑप्शन आता है, उस पर आपका वाटरमार्क आता है चैनल के ऊपर में तो पूरी वीडियो के अंदर। तो इसको भी आपको प्रॉपर तरीके से जनरली हम लोग इसके अंदर क्या करते हैं, ये जो आपका लोगो है वही अपलोड करते हैं। तो मैं यहाँ पे लोगो को ही अपलोड कर देता हूं, यू कैन सी बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये हमने लोगो को अपलोड कर दिया। अब जब भी कोई हमारी वीडियो प्ले करेगा तो हमारा लोगो यहाँ पे कंटिन्यू जो है उसके सामने दिखाई देता रहेगा। तो ये होता है आपका प्रॉपर branding क्रिएट करने का तरीका। अब इसको हमने कर देना है पब्लिश।
अब पब्लिश करने के बाद तो यू कैन सी हमने पब्लिश कर दिया है, तो ये आपका अपडेट हो रहा है। Just a minute, you can see यहाँ पे अपडेट प्रोसेस जो है इसका इनिशिएट हो चुका है और अभी हमें अपडेट होकर पूरी सेटिंग्स जो हैं वो देखने को मिल जाएंगी। ये आपका चैनल पब्लिश हो चुका है, यू कैन सी। अब हम चलते हैं यहाँ पे स्टार्टिंग के अंदर, जो कि हमारा अभी चैनल कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है। अब जब मैं इसको रिफ्रेश करता हूं तो नाउ यू कैन सी, अगर अब कोई मेरे चैनल पे आता है तो एटलीस्ट उसको मेरा लोगो प्रॉपर दिखाई देगा, मेरा चैनल आर्ट जो है वो प्रॉपर दिखाई देगा, जो कि एक काफी अमेजिंग प्रोफेशनल लुक जो है वो ये दे रहा है। तो अगर आप भी जो है अपने चैनल के साथ में आगे बढ़ रहे हैं, हमारे इस पूरे कोर्स के साथ में बढ़ रहे हैं, तो आपको क्या करना है, पूरी वीडियो को प्रॉपर तरीके से कंप्लीट देखना है ताकि आप कोई भी चीज मिस ना कर जाएं। और सब्सक्राइबर एनहेंस कैसे करना है, अभी आगे और क्या-क्या करना है वो बहुत कुछ बाकी है। यू कैन सी यहाँ पे हमारे पास एक होता है अबाउट सेक्शन। अभी के लिए अबाउट सेक्शन में मैं कुछ नहीं डाल रहा, बिकॉज अबाउट सेक्शन के लिए आपको कंटेंट राइटिंग की स्किल आपके पास में होनी चाहिए। बट डोंट वरी, मैं आपको कुछ इजीएस्ट वे बताऊंगा जिससे आप अबाउट सेक्शन अपने लिए बहुत ही अच्छा लिख सकते हैं। और जो अबाउट सेक्शन होता है ये बेसिकली आपका seo करने का भी जो है एक प्रोसेस होता है। तो उसके अंदर कौन-कौन से कीवर्ड्स वगैरह होने चाहिए, तो वो सब चीजें जो है मैं आने वाले वीडियो के अंदर जो है आपको बताने वाला हूं। तो नेक्स्ट जो है हमारा that is going to be content writing for the about section. तो आज हमने कंप्लीट किया है ये branding. So guys I hope कि आपको जो है चैनल की branding कितनी इंपॉर्टेंट और कैसे करनी है ये समझ में आया होगा। और इसमें चाहे वो लोगो है चाहे फिर वो चैनल आर्ट है, तो ये कैसे आपको जो है डिजाइन करना है और कैसा उसका लुक एंड फील देना है ये आपको समझ में आया होगा। आई होप कि आपको जब पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कहां से ये सब चीजें अपडेट करनी है, और उसके बाद ही जब आप आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपके सब्सक्राइबर रेट भी इंक्रीज होंगे। तो गाइज आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस चैनल के ऊपर में हम डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड और यूट्यूब से रिलेटेड काफी सारा अमेजिंग कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आते रहते हैं। तो मैं मिलता हूं एक और नई अमेजिंग टॉपिक के साथ। आप रखिए अपना ध्यान। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।